नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव चौधरी, जो आप सभी दोस्तों का आप हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों। दोस्तों आज लेके आया हूं मैं RRB NTPC की एग्ज़ाम के लिए माँडल पेपर लेके आया हूं दोस्तों। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में मैं वो प्रश्न लेके आता हूँ जो करंट अफेयर, साइंस और ओल्ड जीके से संबंधित प्रश्न लेके आता हूँ दोस्तों। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन कर सकें। दोस्तों किसी पर्सन में कोई त्रुटि हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, जिससे कि उस समस्या का समाधान किया जा सके। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप पर शेयर ज़रूर कीजिएगा, जैसे कि व्हाट्सएप ग्रुप है, ट्विटर ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, इंस्टाग्राम है, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। दोस्तों इन क्वेश्चनों का आंसर भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं और स्वयं का कंपैरिजन कर सकते हैं। दोस्तों आपके लिए मैं करंट अफेयर, इंडिया जीके, राजस्थान जीके और जनरल साइंस के प्रश्न भी मैं वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाता रहता हूं, तो आप उन वीडियो का भी बेनिफिट ले सकते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में आईसीसी महिला क्रिकेट ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? हाल ही में आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? ए ऑप्शन है स्मृति मंधाना, बी ऑप्शन है मिताली राज, सी ऑप्शन है हरमनप्रीत कौर और डी ऑप्शन है झूलन गोस्वामी। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि स्मृति मंधाना। तो स्मृति मंधाना को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में चुना गया है। हाल ही में जो महिलाओं के लिए क्रिकेट पत्रिका जारी हुई थी उसका नाम था क्रिक जोन, में फ्रंट पेज पर स्मृति मंधाना का प्रिंट था। और यहाँ पे है मिताली राज। तो मिताली राज क्या है? भारतीय महिला टीम की कैप्टन है। और हरमनप्रीत कौर नहीं है, ये है नादिया एक्सप्रेस। तो नादिया एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है? गुलन झूलन गोस्वामी को। किसे जाना जाता है? झूलन गोस्वामी को। और यहाँ पे टर्म आया है आईसीसी। तो आईसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? International cricket council. क्या होती है? International cricket council. और आईसीसी की स्थापना कब हुई थी? 1909 ईस्वी में हुई थी। आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में है। और आईसीसी के प्रेजेंट टाइम पर सीईओ कौन है? ये सीईओ है भारतीय है। कौन है? मनु साहनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी वर्ष जनवरी 2019 में जेयर बोल्सनारो ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? हाल ही में वर्ष 2000 वर्ष जनवरी 2019 में जेयर बोल्सनारो ने किस देश के राष्ट्रपति के पद के रूप में शपथ ली है? ए ऑप्शन है अर्जेंटीना, बी ऑप्शन है रूस, सी ऑप्शन है ब्राज़ील और डी ऑप्शन है जापान। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि ब्राज़ील। तो जेयर बोल्सनारो ने ब्राज़ील देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। ब्राज़ील का नाम आया है तो ब्राज़ील की कैपिटल क्या है? ब्राज़ीलिया है। ब्राज़ील की करेंसी क्या है? रियल है। क्या है? रियल। करेंसी है रियल ब्राज़ील की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस वर्ष किस स्थान पर भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है? इसी वर्ष किस स्थान पर भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है? ए ऑप्शन है नई दिल्ली, बी ऑप्शन है मुंबई, सी ऑप्शन है चेन्नई और डी ऑप्शन है जालंधर। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि जालंधर। जालंधर कहाँ स्थित है? पंजाब में। तो जालंधर पंजाब ने भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है। तो भारतीय विज्ञान कांग्रेस की इस बार की थीम क्या थी? Future India science and technology. क्या थी? Future India science and technology. और पंजाब ने ही हाल ही में डॉल्फिन को अपना जलीय जीव घोषित किया है। किसको घोषित किया है? डॉल्फिन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट विसन जो कहाँ पर है? अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है, पर चढ़ाई करने वाली पहली दिव्यांग महिला कौन बनी है? माउंट विसन यानी कि अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ाई करने वाली पहली दिव्यांग महिला कौन बनी है? ए ऑप्शन है अरुणि अरुणिमा सिन्हा, बी ऑप्शन है अर्पणा कुमार, सी ऑप्शन है सिराय खुमालो और डी ऑप्शन है कामी शेरपा। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि अरुणिमा सिन्हा। तो माउंट विसन पर चढ़ाई करने वाली पहली दिव्यांग महिला बनी है अरुणिमा सिन्हा।
यह है सेकंड ऑप्शन है अर्पणा कुमार। तो अर्पणा कुमार कौन है? आईपीएस महिला है। कौन है? पहली आईपीएस महिला। फिर है सिराय खुमालो। तो सिराय खुमालो कौन है? पहली अश्वेत महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। डी ऑप्शन कामी शेरपा। तो कामी शेरपा क्या है? सबसे ज़्यादा बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पर है। कुल कितनी बार चढ़ाई की है इन्होंने? तेईस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी आर डिप्लेस्ड पुस्तक के द्वारा किसके द्वारा लिखी गई है? वी आर डिप्लेस्ड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ए ऑप्शन है मलाला यूसुफजई, बी ऑप्शन है अरुण जेटली, सी ऑप्शन है शेन वॉर्न और डी ऑप्शन है नरेंद्र मोदी। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि मलाला यूसुफजई। तो मलाला यूसुफजई इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और यह पाकिस्तानी थे। मलाला यूसुफजई कहाँ के थे? पाकिस्तानी थे। और इन्होंने सबसे कम उम्र की, सबसे कम उम्र में नोबेल विजेता है। कौन है नोबेल विजेता? मलाला यूसुफजई। अब सेकंड ऑप्शन है अरुण जेटली। तो अरुण जेटली की पुस्तक का क्या नाम है? अंधेरे से उजाले की ओर। फिर है शेन वॉर्न। तो शेन वॉर्न की किताब का क्या नाम है? No spin. उसके बाद में नरेंद्र मोदी। तो नरेंद्र मोदी की किताब का क्या नाम है? Exam warrior. नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकोलस मादुरो ने किस देश में दूसरे कार्य के लिए राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? हाल ही में निकोलस मादुरो ने किस देश में दूसरे कार्य के लिए राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? ए ऑप्शन है जापान, बी ऑप्शन है पोलैंड, सी ऑप्शन है स्पेन और डी ऑप्शन है वेनेजुएला। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि वेनेजुएला। तो वेनेजुएला में निकोलस मादुरो ने दूसरे कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति पद की शपथ ली है। अब वेनेजुएला की कैपिटल क्या है? ताराकास। क्या है? ताराकस है। और वहाँ की करेंसी क्या है? वेनेजुएला बोलीवर। क्या है? वेनेजुएला बोलीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्मा घरे एलईडी योजना किस राज्य सरकार की देन है? अम्मा घरे एलईडी योजना किस राज्य सरकार की देन है? ए ऑप्शन है ओडिशा, बी ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, सी ऑप्शन है कर्नाटक और डी ऑप्शन है बिहार। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि ओडिशा। तो अम्मा घरे एलईडी योजना ओडिशा राज्य की देन है। तो इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा बताओ? इसमें उड़ीसा के लगभग पिचानवे लाख परिवारों को चार एलईडी बल्ब दिए जाएंगे, वो भी क्या, निःशुल्क, और प्रत्येक बल्ब नौ वाट का होगा। अभी यहाँ पे उड़ीसा का नाम आया है तो उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर है। उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक है। और उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम पर गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। और उड़ीसा का नाम आते ही आपके माइंड में एक क्वेश्चन आना चाहिए, व्हीलर द्वीप। तो व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर हाल ही में किया गया है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य सरकार की देन है? वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य सरकार की देन है? ए ऑप्शन है सिक्किम, बी ऑप्शन है मेघालय, सी ऑप्शन है मणिपुर और डी ऑप्शन है त्रिपुरा। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि सिक्किम। तो सिक्किम राज्य सरकार ने वन फैमिली वन जॉब योजना शुरू की है। तो भारत में पहला जैविक खेती को लागू करने वाला राज्य भी सिक्किम ही था। और ये वन फैमिली वन जॉब के तहत हर परिवार से या प्रत्येक परिवार से एक सदस्य को जॉब अवश्य मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? हाल ही में इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? ए ऑप्शन है अजीम प्रेमजी, बी ऑप्शन है अजय बंगा, सी ऑप्शन है सिद्धार्थ लाल और डी ऑप्शन है मुकेश अंबानी। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि सिद्धार्थ लाल। तो सिद्धार्थ लाल ने इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर के रूप में चुने गए हैं। यह आयरस मोटर्स के एमडी एंड सीईओ हैं सिद्धार्थ लाल। कौन है? आयरस मोटर्स के एमडी एंड सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का कौन सा अंग कभी नहीं आराम करता? शरीर का कौन सा अंग कभी आराम नहीं करता? ए ऑप्शन है आँख, बी ऑप्शन है अग्नाशय, सी ऑप्शन है यकृत और डी ऑप्शन है हृदय। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि हृदय। तो शरीर का हृदय अंग कभी भी आराम नहीं करता, क्योंकि अगर यही आराम कर कर जाएगा तो अपनी मृत्यु हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में कितने दांत अस्थायी होते हैं? मानव में कितने दांत अस्थायी होते हैं? ए ऑप्शन है बीस, बी ऑप्शन है बारह, सी ऑप्शन है बत्तीस और डी ऑप्शन है सोलह। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि बीस दांत। तो मानव में बीस दांत अस्थायी होते हैं। तो मानव में बीस दांत ही दो बार आते हैं। जीवन काल में कितनी बार आते हैं? दो बार आते हैं। और इन्हें दूध के दांत भी कहते हैं, क्योंकि बच्चे के सबसे पहले दूध के दांत आते हैं और वो गिरकर वापस उनके स्थान पर दूसरे दांत आ जाते हैं। और स्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? बारह होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? कान में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? ए ऑप्शन है छः, बी ऑप्शन है चार, सी ऑप्शन है दो और डी ऑप्शन है पाँच। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि छह हड्डियाँ होती है। हमारे दो कान होते हैं और प्रत्येक कान में तीन तीन हड्डियाँ होती है, तो कान में हड्डियों की संख्या होती है छः। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, हमारे शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी और कहाँ पाई जाती है? तो सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस। तो स्टेपिस हड्डी कहाँ पाई जाती है? कान में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किसने किया था? ए ऑप्शन है बहादुर शाह जफर द्वितीय, बी ऑप्शन है मंगल पांडे, सी ऑप्शन है रानी लक्ष्मीबाई और डी ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि बहादुर शाह जफर द्वितीय। तो बहादुर शाह जफर द्वितीय ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किया। बहादुर शाह जफर द्वितीय यह मुगल शासन का अंतिम शासक था जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किया। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी मेरठ से, जिसका संबंध मंगल पांडे से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइट वर्ष किसी की इकाई है? लाइट वर्ष किसकी इकाई है? ए ऑप्शन है दूरी की, बी ऑप्शन है प्रकाश की, सी ऑप्शन है तीव्रता की और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसके आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि दूरी। तो लाइट वर्ष या प्रकाश वर्ष दूरी है, किसकी इकाई है? दूरी की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे ज़्यादा पदक किस खिलाड़ी ने जीते हैं? खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे ज़्यादा पदक किस खिलाड़ी ने जीते हैं? ए ऑप्शन है श्री हर श्री हरि नटराज, बी ऑप्शन है पंकज आडवाणी, सी ऑप्शन है विनय त्रिपाठी और डी ऑप्शन है सूर्यकांत निराला। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि श्री हरि नटराज। तो श्री हरि नटराज ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का शुभारंभ किसने किया था? हमारे खेल मंत्री किरण रिजिजू ने। किसने किया था? हमारे खेल मंत्री किरण रिजिजू जी ने किया था। और इसमें पहले स्थान पर रहा था महाराष्ट्र और दूसरे स्थान पर रहा था हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोटेशन से जुड़े वैज्ञानिक का क्या नाम है? फ्लोटेशन से जुड़े वैज्ञानिक का नाम क्या है? ए ऑप्शन है आर्किमिडीज, बी ऑप्शन है न्यूटन, सी ऑप्शन है लुइस पास्चर और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि आर्किमिडीज। तो आर्किमिडीज फ्लोटेशन से जुड़े वैज्ञानिक हैं और कभी-कभी ऐसा भी पूछा जाता है भाई आर्किमिडीज कौन से देश के सदस्य हैं, यानी कौन से देश के वैज्ञानिक हैं आर्किमिडीज। आर्किमिडीज हैं ग्रीस के। कहाँ के हैं? ग्रीस के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा बांध सबसे ऊंचा है? भारत का कौन से बांध सबसे ऊंचा है? ए ऑप्शन है टिहरी बांध, बी ऑप्शन है हीराकुंड बांध, सी ऑप्शन है भाखड़ा नांगल बांध और डी ऑप्शन है सरदार सरोवर बांध। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि टिहरी बांध। टिहरी बांध कहाँ स्थित है? यह स्थित है उत्तराखंड में। और कौन सी नदी पर बना हुआ है? भागीरथी नदी पर। तो टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है और हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला आईएएस कौन थी? भारत की पहली महिला आईएएस कौन थी? ए ऑप्शन है अन्ना जॉर्ज, बी ऑप्शन है किरण बेदी, सी ऑप्शन है कंचन चौधरी भट्टाचार्य और डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि अन्ना जॉर्ज। तो अन्ना जॉर्ज भारत की पहली महिला आईपीएस बनी। और यहाँ पे बी ऑप्शन है किरण बेदी। तो किरण बेदी पहली महिला आईपीएस अधिकारी बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हिमालय फेस वॉश कंपनी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? हाल ही में हिमालय फेस वॉश ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? ए ऑप्शन है विराट कोहली, बी ऑप्शन है ऋषभ पंत, सी ऑप्शन है अनुष्का शर्मा और डी ऑप्शन है पीवी सिद्धू। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा विराट कोहली और ऋषभ पंत। तो विराट कोहली और ऋषभ पंत बने हैं हिमालय फेस वॉश कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर। अब यहाँ पे टर्म आया पीवी सिद्धू। तो पीवी सिद्धू हाल ही में बहुत ही चर्चा में है। तो पीवी सिद्धू किसका ब्रांड एम्बेसडर है? यह है पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? हाल ही में ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? ए ऑप्शन अजय बंगा, बी ऑप्शन है अजीज प्रेमजी, सी ऑप्शन है दोनों और डी ऑप्शन है दोनों में से कोई नहीं। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा यानी कि अजय बांगा और अजीज प्रेमजी, यानी कि सी ऑप्शन। यानी अजय बांगा, अजय बांगा कौन है? मास्टर कार्ड के क्या है? सीईओ हैं। और अजीज प्रेमजी कौन है? विप्रो के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न हुए जी सेवन शिखर सम्मेलन का समारोह है कहाँ हुआ है? हाल ही में हाल ही में संपन्न हुए जी सेवन शिखर सम्मेलन समारोह का कहाँ संपन्न हुआ है? ए ऑप्शन है फ्रांस, बी ऑप्शन है जापान, सी ऑप्शन है टर्की और डी ऑप्शन है चाइना। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि फ्रांस। तो हाल ही में संपन्न हुए जी सेवन शिखर सम्मेलन का समारोह है का समापन हुआ है फ्रांस में। और फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस है। और पेरिस किस नदी के किनारे बसा हुआ है? यह बसा हुआ है सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में, ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा काजू उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे ज़्यादा काजू उत्पादक राज्य कौन सा है? ए ऑप्शन है केरल, बी ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, सी ऑप्शन है मध्य प्रदेश और डी ऑप्शन है उत्तराखंड। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि केरल। तो केरल में सबसे ज़्यादा काजू का उत्पादन किया जाता है। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम है। और केरल के नाम आते ही एक क्वेश्चन आपके माइंड में आना चाहिए, साइलेंट वैली कहाँ है? साइलेंट वैली यानी कि शांत घाटी भी कहाँ पर है? केरल में ही स्थित है। और पहला स्पेस टेक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? पहला स्पेस टेक पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? केरल के तिरुवनंतपुरम में किया गया है पहले स्पेस टार्क स्पेस टेक पार्क का उद्घाटन केरल के तिरुवनंतपुरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामायनी किसकी रचना है? कामायनी किसकी रचना है? ए ऑप्शन है जयशंकर, बी ऑप्शन है मुंशी प्रेमचंद, सी ऑप्शन है खुशवंत सिंह और डी ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि जयशंकर। तो कामायनी जयशंकर की रचना है। अब यहाँ पे है मुंशी प्रेमचंद की किताबों का क्या नाम है? गबन, गोदाम, कर्मभूमि, रंगभूमि और उसके बाद में आया है खुशवंत सिंह। तो खुशवंत सिंह की पुस्तक का नाम क्या है? Train to Pakistan। क्या है? Train to Pakistan. Next question है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया? संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन है चौबीस अक्टूबर, बी ऑप्शन है तीस अक्टूबर, सी ऑप्शन है पच्चीस अक्टूबर और डी ऑप्शन है दो अक्टूबर। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि 24 अक्टूबर। तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? ए ऑप्शन है उनतीस अगस्त, बी ऑप्शन है छः अप्रैल, सी ऑप्शन है पाँच जून और डी ऑप्शन है एक मई। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि उनतीस अगस्त। तो उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है छः अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? ए ऑप्शन है प्रधानमंत्री, बी ऑप्शन है राष्ट्रपति, सी ऑप्शन है महान्यायवादी और डी ऑप्शन है मुख्य न्यायाधीश। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
तो नीति आयोग बनी है योजना आयोग के स्थान पर। तो नीति की फुल फॉर्म क्या आती है? नेशनल इंफॉर्मेशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग। क्या होता है? नेशनल इंफॉर्मेशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग। और इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसके अध्यक्ष बने हैं ए ऑप्शन, यानी कि प्रधानमंत्री। प्रेजेंट टाइम पर हमारे नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? पीएम नरेंद्र मोदी। और इसके उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार है। और नीति आयोग के प्रेजेंट टाइम पर सीईओ कौन है? अमिताभ कांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की थी? ए ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, बी ऑप्शन है M N Roy, C option है स्वामी दयानंद सरस्वती और डी ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि राजा राम मोहन राय। तो राजा राम मोहन राय ने ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी। कब की थी? 1828 ईस्वी में। कब की थी? 1828 ईस्वी में। फिर सो सी ऑप्शन है स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? आर्य समाज की। किस समाज की स्थापना की थी? आर्य समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है? भारत का मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है? ए ऑप्शन है ब्रिटेन, बी ऑप्शन है यूएसए, सी ऑप्शन है आयरलैंड और डी ऑप्शन है जर्मनी। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि यूएसए से। तो भारत का मौलिक अधिकार यूएसए से लिया गया है। और आयरलैंड से क्या लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है नीति निर्देशक तत्व है। और जर्मनी से क्या लिया गया है? आपातकाल। क्या लिया गया है? इमरजेंसी, यानी कि आपातकाल। और ब्रिटेन से क्या लिया गया है? संघीय शासन प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र व राज्य के बीच में धन का बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? केंद्र व राज्य के बीच धन बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? ए ऑप्शन है प्रधानमंत्री, बी ऑप्शन है संसद, सी ऑप्शन है योजना आयोग और डी ऑप्शन है वित्त आयोग। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि वित्त आयोग। तो केंद्र व राज्य के बीच धन बंटवारे के संबंध में राय वित्त आयोग देता है। और वित्त आयोग की स्थापना कब हुई थी? 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन में। और प्रेजेंट टाइम के हमारे वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण है। और निर्मला सीतारमण का निर्वाचन क्षेत्र क्या है? कर्नाटक है। तो दोस्तों ये थे आज के मोस्ट इम्पोर्टेंट RRB NTPC के लिए क्वेश्चन। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में मैं वो प्रश्न लेके आता हूँ जो आपकी आने वाली एग्ज़ाम में करंट अफेयर, साइंस और ओल्ड जीके से संबंधित इन्हीं वीडियो में से रिपीटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन कर सकें। दोस्तों किसी भी प्रश्न में कोई त्रुटि हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, जिससे कि उस समस्या का समाधान किया जा सके। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, जैसे कि व्हाट्सएप ग्रुप है, ट्विटर ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है, इंस्टाग्राम है, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। दोस्तों आप इन क्वेश्चनों का आंसर भी कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं और स्वयं का कंपैरिजन कर सकते हैं। दोस्तों आपके लिए मैं करंट अफेयर, इंडिया जीके, राजस्थान जीके और जनरल साइंस के प्रश्न भी मैं वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाता रहता हूं, तो आप उन वीडियो का भी बेनिफिट ले सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।